आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक रेहान तारिक के साथ। आज जिन स्टोरीज पर देंगे दस्तक उनमें शामिल है मुआविन खुसूसी बराए इत्तलाआत पर मुकम्मल एतमाद, वज़ीर आज़म का इस्तीफा कबूल करने से इनकार, वज़ीर आज़म के सिंध आमद पर वज़ीर आला को लाइल्म क्यों रखा जाता है, क्या दोहरी शहरियत के हामिल अफराद इलेक्शन लड़ पाएंगे, मट्टी के बेटों को खिराज तहसीन भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा होगा।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने मुशीर इत्तलाआत lieutenant general retired Asim Saleem Bajwa का इस्तीफा मंजूर करने से इनकार कर दिया है। वज़ीर आज़म हाउस से जारी बयान के मुताबिक इमरान खान ने कहा है कि lieutenant general retired Asim Saleem Bajwa की बाजवा की जानिब से जो सबूत और वजाहत पेश की गई है वो उससे बिल्कुल मुतमईन है। सी पैक अथॉरिटी के chairman lieutenant general retired Asim Saleem Bajwa ने जुमेरात के रोज मुआविन खुसूसी बराए इत्तलाआत के ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करते हुए मीडिया को बताया कि वो सी पैक पर पूरा फोकस रखना चाहते हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान का भी यही कहना है कि हमारा मुस्तकबिल सी पैक से जुड़ा हुआ है, मुस्तकबिल सी पैक पर मुश्तमिल है। उन्होंने कहा वज़ीर आज़म ने इजाज़त सारा जोर सी पैक पर लगाऊंगा। आसिम सलीम बाजवा के हवाले से सत्ताईस अगस्त को सहाफ़ी अहमद नूरानी ने फैक्ट फोकस नामी वेबसाइट पर एक खबर शाया की, जिसमें दावा किया गया कि मुआविन खुसूसी बराए इत्तलाआत आसिम सलीम बाजवा खानदान की कारोबारी सल्तनत का फैलाव उनकी फौज में अहम ओहदों पर तरक्की के साथ साथ बढ़ा। सहाफ़ी के मुताबिक आसिम सलीम बाजवा के भाइयों, अहलिया और बच्चों की बैरून मुल्क जायदादें चार ममालिक में फैली हुई हैं। अहमद नूरानी ने यह दावा किया कि आसिम सलीम बाजवा ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआविन खुसूसी बनने के बाद जमा कराई गई अपने असासाजात की फहरिस्त में अपनी बीवी के पाकिस्तान से बाहर बिजनेस कैपिटल का जिक्र नहीं किया, बल्कि मुतल्लिका कॉलम में बाकायदा नहीं है लिखा है। उन्होंने अपनी अहलिया के नाम पर खानदानी कारोबार में सिर्फ इकतीस लाख रुपए की सरमायाकारी जाहिर की और इस हल्फनामे के आखिर में तस्दीक की कि मेरी और मेरी बीवी की असासाजात की फहरिस्त न सिर्फ मुकम्मल और दुरुस्त है, बल्कि मैंने कोई चीज़ नहीं छुपाई। रिपोर्ट में दावा किया गया कि दो हज़ार दो से कबल आसिम सलीम बाजवा, उनकी अहलिया, बेटों और भाइयों के नाम पर कोई कारोबार ना था, लेकिन यह सूरत हाल तब तब्दील होना शुरू हो गई जब वो साबिक पाकिस्तानी सदर और फौज के साबिक सरबराह परवेज मुशर्रफ के स्टाफ ऑफिसर तैनात हुए। अहमद नूरानी ने यह भी दावा किया कि आसिम बाजवा की अहलिया ने अमरीका, मुत्तहिदा अरब अमारात और कनाडा में सरमायाकारी की हुई है। हालांकि उन्होंने अपने असासाजात की तफसीलात में कहा है कि उनकी और उनकी बीवी की पाकिस्तान से बाहर कोई सरमायाकारी नहीं है। अहमद नूरानी के मुताबिक आसिम बाजवा की अहलिया समेत उनके खानदान, उनके अफराद बाजको टेलीकॉम और फास्ट टेलीकॉम के मालिक हैं। ये कंपनियां एस ई सी पी में रजिस्टर्ड नहीं हैं, लेकिन बहुत मुतहर्रिक कंपनियां हैं। अहमद नूरानी ने इस रिपोर्ट में ये सवाल उठाया कि ये सब शुरू कैसे हुआ, ये बुनियादी सवाल उठाया गया। कंपनियां खोलने और सरमायाकारी करने के लिए इतना पैसा आया कहां से, और फिर तीन हफ्ते तक राब्ता करने की कोशिशों के बावजूद आसिम बाजवा खामोश क्यों रहे।
अहमद नूरानी की इस रिपोर्ट के बाद सोशल मीडिया पर खूब हंगामा हुआ। वज़ीर आज़म के एहतसाब के बयानिए पर खुलकर तनकीद भी की गई, जिसके जवाब में हुकूमत ने मौक़िफ़ अपनाया कि आसिम सलीम बाजवा अपने ऊपर लगाए गए इल्ज़ामात की वजाहत दे। इस हवाले से शिबली फराज ने क्या कहा, जरा उसकी एक झलक आपको दिखा।
आसिम बाजवा साहब की। मैं तो कल जो थोड़ी देर जो मैंने टीवी में देखा तो मैं तो हर दो मिनट बाद ख़बरें आ रही थीं, इसी बारे में आ रही थीं। आ, और जहाँ तक उनके उसका इशू का ताल्लुक़ है, उसमें मैंने आपको कल यहाँ पे मुझसे सवाल भी हुआ था, वो मैंने जवाब भी दे दिया था कि बिल्कुल, और रात को मैंने एक ट्वीट भी की थी कि वो एक दो रोज़ में आके अपनी पोजीशन को वाज़ेह करेंगे।
शिबली फराज के बयान के बाद जुमेरात को lieutenant general retired Asim Saleem Bajwa ने अपने ऊपर आयद किए गए इल्जामात की वाज़ेह अल्फाज में तरदीद की। उन्होंने ट्वीट करते हुए कारोबार के हवाले से वजाहत दी। उन्होंने लिखा कि वह अहमद नूरानी की खबर की सख्ती से तरदीद करते हैं। आसिम सलीम बाजवा के मुताबिक बेटे पर इल्जाम लगाया गया कि उसने C E O one builders and estate company बनाई। मेरे बेटे की कंपनी ने कयाम से अब तक कोई कारोबार नहीं किया। उन्होंने लिखा कि मेरे बेटे की कंपनी गैर फ़आल है। इल्ज़ाम लगाया गया कि मेरे बेटे के नाम हिमालय लिमिटेड कंपनी रजिस्टर्ड है। मेरे बेटे के पास हिमालय लिमिटेड कंपनी के सिर्फ पचास फीसद शेयर्स हैं। ये कंपनी बहुत छोटी है जिसने तीन साल में पांच लाख रुपए कमाए हैं। ये दुरुस्त है कि मेरे एक बेटे के नाम पर मोची कॉडविनर कंपनी मौजूद है। ये एक छोटी कंपनी है जिसने पांच साल में मुकम्मल नुकसान उठाया है। ये कंपनी खसारे में रही है। मेरे एक बेटे पर इल्जाम लगाया गया कि उसके नाम क्रिप्टन माइनिंग कंपनी है। ये कंपनी इस वक्त रजिस्टर्ड की गई जब मैं बलूचिस्तान में तैनात था। किसी ने नहीं देखा कि ये कंपनी एफ बी आर में दो हज़ार उन्नीस में रजिस्टर हुई है। आसिम बाजवा का मजीद कहना था कि डिक्लेयर करते वक्त अहलिया की मेरे भाई के किसी कारोबार में सरमायाकारी नहीं थी। यानी जिस वक्त वो एसेट्स डिक्लेयर कर रहे थे तो उस वक्त उनकी अहलिया की कोई सरमायाकारी उनके भाइयों के साथ नहीं थी, जबकि यकम जून दो हज़ार बीस को उनका यह कहना है कि मेरी अहलिया ने बैरून मुल्क तमाम सरमायाकारी खत्म कर दी थी। मेरी अहलिया का सरमायाकारी खत्म करने से मुतालिक अमरीका में रिकॉर्ड मौजूद है। मेरी अहलिया की तकरीबन उन्नीस हज़ार डॉलर्स की सरमायाकारी थी। एस ई सी पी में कंपनी के नाम तब्दीली का अमल मुकम्मल किया गया, जबकि अमरीका में कारोबारी मफाद खत्म होने पर दफ्तरी कार्रवाई अमल में लाई गई। उन्होंने वजाहत करते हुए कहा कि मेरे भाइयों की कंपनी को सीपैक के ठेके देने से मुतालिक बेबुनियाद इल्जाम लगाया गया। मेरे भाइयों की कंपनी ने कभी सीपैक का कोई ठेका नहीं लिया। बाजको ग्लोबल मैनेजमेंट की पापा जॉन्स पिज्जा चेन में कोई मिल्कियती मफाद नहीं है। खबर में गलत इल्जाम लगाया गया कि बाजको को निन्यानवे कंपनियों की जो मालिक है। आसिम बाजवा का मजीद कहना था कि अट्ठारह साल के इस असना में मेरे भाइयों ने तकरीबन सत्तर मिलियन डॉलर्स के असासे और फ्रेंचाइजेस खरीदी। सत्तर मिलियन डॉलर्स में से तकरीबन साठ मिलियन डॉलर बैंक के कर्जे और दीगर मालियाती सहूलियात में शामिल हैं। अट्ठारह सालों में मेरे भाइयों और अहलिया की कैश सरमायाकारी तिहत्तर हजार अमरीकी डॉलर्स है। मेरे भाइयों की चौवन हजार डॉलर सरमायाकारी का मुकम्मल रिकॉर्ड भी मौजूद है। मेरे दो भाई डॉक्टर और एक भाई अमरीकी बैंक में नायब सदर रहा है। कारोबार से कबल मेरा एक भाई अमरीकी रेस्टोरेंट ऑपरेटिंग कंपनी में कंट्रोलर और एक पार्टनर रहा। क्या इतने अहम ओहदों पर मौजूद लोग चौवन हजार अमरीकी डॉलर्स की बचत नहीं कर सकते? आसिम बाजवा का मजीद कहना था कि मेरे पांच भाई हैं, कोई भाई मेरे ज़ेरे कफालत नहीं रहा। डॉक्टर्स हैं, एक अमरीकी बैंक का नायब सदर है।
भाई रेस्टोरेंट ऑपरेटिंग कंपनी का कंट्रोलर, एक रेस्टोरेंट चीन का शराकतदार रहा है। मेरे पांच भाइयों और अहलिया के कारोबार में पचास दीगर सरमायाकार भी थे। आसिम सलीम बाजवा ने बाद अज़ां टीवी प्रोग्राम्स के अंदर भी अपने असासाजात के हवाले से वजाहत दी। उन्होंने वाशगाफ अल्फाज में बयान किया कि वो अपना असासे डिक्लेयर कर चुके हैं, लेकिन वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी आसिम सलीम बाजवा के हवाले से अपोजिशन जमातों ने वज़ीर आज़म के एहतसाब के बयानियों को तनकीद का निशाना बनाया है। मरियम नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए सवाल किया कि क्या एहतसाब का बयानिया सिर्फ अपोजिशन जमातों के लिए?
ये एक इंडिविजुअल का मामला है, उस पर इल्ज़ामात लगे हैं, उसको उसका जवाब देना चाहिए। और अगर आप सीपैक की बात करते हैं तो सीपैक का जो मूजिद था, सीपैक का जो बानी है नवाज शरीफ, जो साठ अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लेके आया, उसको आप अगर एक इकामे पर निकाल देते हैं तो सीपैक को कुछ नहीं होता। तो एक इंडिविजुअल के आने जाने से या एहतसाब के सामना करने से सीपैक को कुछ नहीं होगा।
ना अभी जो जब ना सिर्फ अभी इस लेटेस्ट स्टोरी के बाद, लेकिन जैसे ही हमारे स्पेशल असिस्टेंट्स और एडवाइजर्स जो वफाक में हैं उन्होंने अपने एसेट्स डिक्लेयर किए, तो तब मैं ऑन रिकॉर्ड हूं कि अगर इस मुल्क में एक कानून है तो फिर जो सलूक हमारे साथ होता है वो सारे के सारे एडवाइजर, स्पेशलिस्ट उन सब पे, लेकिन because of that time they had declared their assets, उन पे भी uh, uh, फिर उम्मीद है कि लगेंगे। और अगर यही आदमी जिसके अपना स्पेन में प्रॉपर्टी है वो honourable chief sorry honourable justice Faez Isa की बीवी के लिए जो ज़बान इस्तेमाल किया गया, जिस तरीके से टारगेट किया गया, अगर आप एक ऑनरेबल चीफ जस्टिस के लिए ये बार सेट करते हैं तो फिर वो अकाउंटेबिलिटी का एडवाइजर या स्पेशल असिस्टेंट जो भी उसका है उसको भी इस किस्म का एक्सपेक्टेशन पे पूरा उतरना पड़ेगा।
आसिम सलीम बाजवा ने पाक फौज के अंदर एक बेहतरीन मुंतज़िम के तौर पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। उनके दौर में पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग खिलाफ जंग समेत मुल्क के दिफा के लिए भरपूर किरदार अदा किया। इंफॉर्मेशन की तेज़ रफ्तार दौर में दुश्मन कुव्वतों के प्रोपागंडे का मुदल्लल जवाब भी देते रहे। यकीनन पूरी कौम उनकी सलाहियतों की मोतरफ है। इस वक्त lieutenant general retired Asim Saleem Bajwa की ज़ात को निशाना नहीं बनाया जा रहा, बल्कि उनको सामने रखकर सी पैक के खिलाफ साजिश की तैयारी की जा रही है। आसिम सलीम बाजवा ने अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात की तरदीद तो कर दी है, लेकिन इस वक्त वज़ीर आज़म मोहतरम इमरान खान की जिम्मेदारी बनती है कि वो कायदाना किरदार अदा करते हुए आसिम सलीम बाजवा पर लगने वाले इल्ज़ामात की तहकीकात कराए ताकि वो पूरी तरह सुरखरू हो सकें। या ये सवाल भी जन्म लेता है कि हुकूमत के पास तहकीकात के लिए कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं। क्या वज़ीर आज़म ने अपने तौर पर तहकीकात कराने के बाद ही आसिम सलीम बाजवा पर एतमाद का इजहार किया है? इसका यकीनन हुकूमत के पास है और हुकूमत जितनी जल्द हो सके इसको बेहतर तौर पर मैनेज भी करे ताकि आसिम सलीम बाजवा सुरखरू हो सके। वो चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी हैं, एक अहम ओहदा उनके पास मौजूद है। एक और मामले की तरफ बढ़ते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान एहतसाब के बयानिए को लेकर काफ़ी संजीदा है।
वो अपोजिशन रहनुमाओं को कटहरे में लाने के लिए भरपूर कोशिश भी कर रहे हैं। हुकूमत साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी पाकिस्तान लाकर ट्रायल करना चाहती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यकम सितंबर को नवाज शरीफ को दस सितंबर को अगली समाअत से कबल सरेंडर करने का हुक्म दिया था। बसूरत दीगर उनके खिलाफ कानून के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ताहम नैब मुकदमात का सामना करने के लिए साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ का दस सितंबर तक पाकिस्तान वापस आने का इम्कान नहीं है, क्योंकि रवा माह रवा माह लंदन में उनकी सर्जरी भी मुतवक्के है। शरीफ खानदान के अरकान ने भी नवाज शरीफ का इलाज मुकम्मल होने तक उनके क़याम में तौसी की दरख्वास्त की है। शरीफ खानदान के मुताबिक लंदन में नवाज शरीफ का इलाज आइंदा कुछ हफ्तों में होना तय है। वो अपना इलाज अधूरा छोड़कर कैसे वापस आ सकते हैं? शरीफ खानदान और उनकी जमात नवाज शरीफ की सेहत पर समझौते के लिए तैयार नहीं है और चाहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म इलाज मुकम्मल होने के बाद वापस आएँ। रोजनामा डॉन के मुताबिक शरीफ खानदान अपनी कानूनी टीम से मुशावरत कर रहा है और अदालत के दस सितंबर को पेश होने के फैसले के खिलाफ अपील दायर करने या फिर केस की अगली समाअत पर हालिया मेडिकल रिपोर्ट्स, जो रीसेंट मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, और तयशुदा इलाज की तफसीलात जमा कराने की ऑप्शंस पर भी गौर किया जा रहा है। उनके मुताबिक अब पार्टी में मौजूद कुछ जज्बाती आवाज़ें चाहती हैं कि उनके कायद वापस आ जाएं और इमरान खान की हुकूमत को वापस भेजने की मुहिम में जो है वो राह हमवार की जाए। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के सदर और फिर कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने भी फौरी वापसी का कोई इरादा ना होने का इंदिया दिया है। जब ये पूछा गया कि क्या नवाज शरीफ दस सितंबर तक अदालतों में पेश होने के लिए वापस आ जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि हम हमेशा अदालतों और कानून का एहतराम करते हैं। पार्टी के अहम रहनुमाओं ने नवाज शरीफ से भी दरख्वास्त की थी कि वो मुकदमात का सामना करने के लिए वतन वापस आने और फिर सियासत में हिस्सा लेने के लिए अपना जहन बनाने से कबल पहले सेहतियाब हो जाए। यानी इस हवाले से जो शरीफ फैमिली कह रही है वो ये कह रहे हैं कि जब तक वो मुकम्मल तौर पर सेहतियाब नहीं होते हैं तब तक वापस नहीं आएंगे। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस हवाले से बड़े और उनका बयानिया ये है कि जल्द अज जल्द साबिक वज़ीर आज़म को पाकिस्तान आना चाहिए, खुद को एहतसाब के लिए पेश करना चाहिए और अपने ऊपर मौजूद केसेस का सामना भी करना चाहिए। लेकिन सूरत हाल इस वक्त क्या है, हुकूमती पॉलिसी, हुकूमती स्ट्रैटेजी है कि नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जाएंगे, लेकिन उसके लिए क्या हो रहा है वो सब अवाम के भी सामने है। यहाँ एक ब्रेक लेंगे, जिसके बाद वज़ीर आज़म के दौरा सिंध से मुतालिक बात करेंगे बात करेंगे वो कराची जा रहे हैं, जब वो कराची जाएंगे तो उनके पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के हवाले से और कितना बड़ा पैकेज कराची के लिए लेकर जा रहे हैं, इस पर बात होगी इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। Welcome back. आज chairman Peoples Party Bilawal Bhutto Zardari ने कराची में मसरूफ तरीन दिन गुजारा। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, कराची और सिंध के हालात बयान किए, साथ ही वफाकी हुकूमत को भी आड़े हाथों लिया। मलीर में बरसात से मुतासरा इलाकों का दौरा करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने वफाकी हुकूमत की जानिब से फंड्स रोकने के मामले पर धुआंधार खिताब किया। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर फंड्स ना दिए गए तो छीन कर लेंगे। वो क्या कह रहे थे, सबसे पहले उसकी एक झलक आपको दिखाते हैं।
इमरान खान साहब यहाँ पहुंचेगा, वो कराची का पैकेज का हम सुन रहे हैं, जो भी सैलाब से मुतासिर इलाके हैं, चाहे वो आ, कराची हो, उमरकोट हो, बदीन हो, मीरपुर ख़ास हो। हम उम्मीद करते हैं आ, कि सिंध हुकूमत हमारे साथ, सिंध हुकूमत के साथ वफाकी हुकूमत मिल के चलेंगे और हमारे अवाम को रिलीफ पहुंचाने की जो जिम्मेदारी है आ, वो उस पर पूरे उतरेंगे। इस वक्त तक एन डी एम ए ने सिंध हुकूमत को पाँच हज़ार टेंट्स दिए हैं, दो हज़ार टेंट्स दिए हैं। आ, हमारा रिक्वायरमेंट्स इससे बहुत ही ज़्यादा है। N D M A National Disaster Management Authority है। नेशनल डिज़ास्टर जहाँ भी होते हैं उनके इमीडिएट रिलीफ पहुँचाने में ज़िम्मेदारी होता है। तीन नालों साफ करना सिर्फ आ, से बात नहीं होगा। हम हम देख रहे हैं उनके तरफ भी कि इंशाअल्लाह ताला वो आ, आ, वो भी सफ़ अव्वल का किरदार हमारे साथ अदा करेंगे। उनके पास एक्सपर्टीज़ है, फाइनेंसिंग है, जो हमारे अवाम की इस वक्त ज़रूरियात है।
वज़ीर आज़म पाकिस्तान हफ्ते के रोज़ कराची के दौरे पर आ रहे हैं, जहां वो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान का ऐलान करेंगे। दस्तावेजात के मुताबिक कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में आठ सौ दो अरब रुपए के तरक्याती तरक्याती मंसूबों का ऐलान किया जाएगा। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के लिए सात सौ तेईस अरब पच्चीस करोड़ रुपए दरकार होंगे। मंसूबों के लिए रवा साल बजट में सिर्फ बत्तीस अरब रुपए मुख्तस किए गए थे। ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के मंसूबों पर अब तक सैंतालीस अरब अट्ठारह करोड़ रुपए पहले ही खर्च किए जा चुके हैं। इस प्लान के तहत मैस ट्रांजिट सिस्टम के छह मंसूबों का ऐलान किया जाएगा। मैस ट्रांजिट सिस्टम के चार सौ सैंतालीस अरब तैंतालीस करोड़ रुपए के मंसूबों का ऐलान भी किया जाएगा। दस्तावेजात बताती हैं कि मैस ट्रांजिट का तीन सौ अरब रुपए मालियत का कराची सर्कुलर रेलवे प्लान भी शामिल होगा। कराची सर्कुलर रेलवे के लिए दो सौ पचास अरब रुपए चीनी हुकूमत फराहम करेगी। सिंध हुकूमत कराची सर्कुलर रेलवे के लिए पचास अरब रुपए फराहम करेगी। दस्तावेजात के मुताबिक सीवरेज के आठ मंसूबों का तखमीना एक सौ बासठ अरब साठ करोड़ रुपए लगाया गया है। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के चार मंसूबों का तखमीना चौदह अरब छियासी करोड़ रुपए लगाया गया है। इसी तरह वाटर ड्रेन्स के दो मंसूबों की लागत का तखमीना चार अरब सत्तर करोड़ रुपए है। दस्तावेजात के मुताबिक सड़कों की तामीर और मरम्मत के मंसूबों का तखमीना बासठ अरब तीस करोड़ रुपए है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान कराची में बड़े मंसूबों का ऐलान करेंगे। उनके हमरा वफाकी वुज़रा और मेंबरान सिंध असम्बली होंगे, लेकिन इस मौके पर उन्होंने वज़ीर आला सिंध को नज़रअंदाज कर दिया है। वज़ीर आज़म ने माजी में जब भी सिंध का दौरा किया, वज़ीर आला से मुलाकात नहीं की और ना ही उन्हें मदऊ किया गया। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला सिंध ने इसका इज़हार भी किया। वो क्या कह रहे थे, उसकी एक झलक आपको दिखाते हैं।
वज़ीर आज़म साहब को मैंने अभी बता चुका हूँ कि मैंने सुना है, टीवी पे ही सुना था पहले थर्सडे फिर फ्राइडे, अभी आप बता रहे हैं कोई ट्वीट हुई है कि सैटरडे को आ रहे हैं। मैं सिर्फ ये कह दूंगा प्रोग्राम बता दें, इसलिए कि और काम भी होते हैं आदमी को। लेकिन दूसरा आपने कहा था कि मुलाकात मुझे बुलाएंगे, मैं बिल्कुल जाऊंगा, अभी प्रोग्राम ही नहीं हुआ तो मैं बुलाने की तो बात कैसे होगी। अभी तक नहीं मुझे प्रोग्राम बताया गया। जैसे प्रोग्राम पता चलेगा और मुझे बुलाएंगे तो मैं बिल्कुल जाऊंगा। एयरपोर्ट पे लेने के लिए या उनको रिसीव करने के लिए तो मैं खुद पूछता हूं कि जी मैं कहाँ आऊं, मुझे बता दें, और मैं अभी फिर वही करूंगा। और अगर मुझे कहा गया आएं और रिसीव करना है, मैं क्यों नहीं करूंगा।
अब वज़ीर आज़म की जानिब से माजी की तरह इस बार भी कराची के दौरे के दौरान वज़ीर आला सिंध को एतमाद में ना लेना ना लेना समझ से बालातर है। पीपल्स पार्टी की क़यादत को शकवा है कि वज़ीर आज़म सिर्फ पंजाब के वज़ीर आज़म नहीं है बल्कि सिंध के वज़ीर आज़म भी है। मगर सवाल उठता है कि वज़ीर आज़म वज़ीर आला सिंध को नज़रअंदाज क्यों कर रहे हैं? क्या कराची पैकेज पर सूबाई हुकूमत को नज़रअंदाज करके सियासत की जा रही है? सिंध हुकूमत वफाक से मुकम्मल ताउन करने को तैयार है, मगर वज़ीर आज़म ताउन कबूल क्यों नहीं कर रहे हैं? वज़ीर आज़म के दौरे से एक रोज़ कबल कराची में बिलावल भुट्टो के सियासी पावर शो के मकासद, इन तमाम तर सवालात का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख हमारे साथ मौजूद है। शुक्रिया शेख साहब आपके वक्त के लिए। इमरान खान साहब ने आज कराची पहुंचना था, लेकिन दौरा एक रोज़ मुलतवी रोज़ मुलतवी किया गया, अब कल पहुंच रहे हैं। तो ये बताएगा कि जब खान साहब कराची पहुंचेंगे तो बताया गया कि एक रोज़ मुलतवी करने का मकसद भी ये था कि वो टीम के साथ मुशावरत कर रहे थे। क्या स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं या पैकेज है जो खान साहब कराची के लिए अनाउंस करने जा रहे हैं?
यही खान साहब ही अनाउंस करेंगे, बाकी तो आप लोग चला ही रहे हैं मीडिया पे, लेकिन हम नहीं अनाउंस कर रहे। इंशाअल्लाह कल खान साहब अनाउंस करेंगे और ये हम बताएंगे कि आज तक कल के सब लोगों ने कराची को लावारिस छोड़ा। कराची से अंडे तो लेते रहे लेकिन दाना देने को कोई तैयार नहीं था। ऐसी मुर्गी थी कि सब ने अंडे लिए, सब ने अंडे लिए, सोने के अंडे, और उसके बाद किसी ने इसको खा दाना नहीं दिया। तो इंशाअल्लाह कराची के लिए बहुत बहुत बड़ा पैकेज लेकर आ रहे हैं, जिससे मैं समझता हूँ कि वो वो कराची सबसे पहले तो उसकी पुरानी रोशनी बहाल करेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह आगे जो उसको होना चाहिए था वो शहर बनाएंगे। कराची चलता है तो मुल्क चलता है, कराची चलता है तो सूबा चलता है।
बिल्कुल ठीक है शेख साहब, जब पैकेज अनाउंस करने की बात आप ये कर रहे हैं तो आज बिलावल भुट्टो ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा, बिलावल साहब कहते हैं कि अगर वफाक हमें कोई पैकेज दे रहा है या फाइनेंस कर रहा है तो ये हमारा शेयर बनता है, ये एहसान नहीं कर रहा है वफाक इस पर।
कराची वाले इनका शेयर इनको मिल जाता है, इनका share N F C award के तहत इनको हर साल मिलता है, लेकिन अपने शेयर के साथ इन्होंने हशर क्या किया है, उसका तो हशर नशर कर दिया इन्होंने। मतलब एन एफ सी अवार्ड के तहत इनको शेयर तो मिलता है ना, ये तो शेयर से हट के मिल रहा है। जब बात करते हैं आप अठारहवीं तरमीम की, आपको आपके मुताबिक जो शेयर है आपको मिल जाता है, आप तो एक्स्ट्रा कर लेता है।
नहीं, लेकिन शेख साहब आपको याद होगा कि बहुत देर से एक सौ छब्बीस अरब रुपए की बात की जा रही है कि वफाक को जो पैसे रिलीज करने थे, जिसका वादा खास तौर पर खान साहब ने किया था, वो फंड्स रिलीज नहीं किए गए, जिसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए बहुत से प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट करने के लिए।
ये झूठ है, कोई वादा, एक बात हुई थी, एक रखा गया था, कोई इनको नहीं दे रहे थे फंड्स। वो फेडरल प्रोजेक्ट्स होने थे, फेडरल फंडेड प्रोजेक्ट्स, जिसके ऊपर इन्होंने शोर मचा दिया, लेकिन फिर भी बहुत सारे सारे फ्लाईओवर्स बन गए, बहुत सारी रोड्स बनी हैं, इक्कीस किलोमीटर का ग्रीन लाइन मंसूबा बन चुका है। सब कुछ के होने के बावजूद एक सौ छब्बीस नहीं एक सौ बासठ अरब का टीन बजा रहे होते हैं। उसके बाद इन्होंने कहा S I D C L के थ्रू काम चल रहा था बहुत सारा, इन्होंने कहा कि नहीं नहीं S I D C L नहीं, ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी बनती जा रही है, ये होता जा रहा है, वो होता जा रहा है। तो मैं कहना चाहता हूँ कि ये सारे हालात, सारे मामलात इतने ठीक नहीं थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम वो सब कुछ करने जा रहे हैं जो हमें करना चाहिए, जो हम कर सकेंगे वो करेंगे। अगर सिंध गवर्नमेंट उस तरीके से साथ खड़ी होती है बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं भी खड़ी होती है तो हम इंशाल्लाह सब कुछ करेंगे। चूंकि जो हम करने जा रहे हैं वो सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्टिव्स के बाद है, वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अंदर था।
लेकिन शेख साहब, बिलावल साहब तो कह रहे हैं कि वफाक के साथ बैठना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि वज़ीर आज़म हमें बुलाए, हम हम हमें मुशावरत के अंदर शामिल किया जाए ताकि सिंध की बेहतरी हो सके, कराची की बेहतरी हो सके। तो ये बताइएगा कि गुज़श्ता रोज़ सी एम सिंध ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कहा था कि ट्वीट से हमें पता चला कि खान साहब कराची आ रहे हैं, तो क्या इस हवाले से सिंध हुकूमत को ऑन बोर्ड नहीं लिया या वहाँ नहीं बताया गया? क्या फिर यही होगा कि खान साहब तो पहुंचेंगे लेकिन वज़ीर आला सिंध से मुलाकात नहीं हो पाएगी, गवर्नर हाउस तक महदूद रहेंगे और वहीं पर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और ऐलानात वहीं पर मुतवक्के हैं?
देखिए, ट्वीट्स गवर्नर वज़ीर आला साहब के लिए नहीं होते, वो पब्लिक कंजम्पशन के लिए होते हैं, जो लोग सोच रहे होते हैं। बाकी एक मशीनरी काम कर रही होती है, वज़ीर आला साहब को इतला हो जाएगी। और कल मेरी मालूमात के मुताबिक वज़ीर आला साहब से मुलाकात है और उसके बाद पिछले पूरे पंद्रह बीस दिन में वज़ीर आला साहब की मुलाकातें होती रही हैं। एंड हमारी इस मीटिंग के अंदर जो कमेटी के हवाले से मीटिंग हो रही है उसके अंदर भी मुलाकातें हो रही है। फेडरल मिनिस्टर असद उमर साहब से, हमारी पूरी कमेटी से एन सी ओ सी में ही मिलते थे। इनका इशू ये है कि अंदर बैठते हैं, सब ओके करके आते हैं, मीडिया के ऊपर कोई और बात करता है। अब उन्हें मीडिया पे जो बात करते हैं हम उसको सीरियस नहीं लेते, चूँकि जहाँ उन्हें बात करनी चाहिए वहाँ हर चीज़ पे राज़ी होते हैं। बाहर पब्लिक को खुश करने के लिए, कहते हैं कंपनी की मशहूरी के लिए, फिर ही आके शुरू हो जाते हैं जी हमें बुलाया नहीं, ट्वीट से पता चल गया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। कल देखिएगा मुलाकात के लिए होंगे ये और वज़ीर आज़म से मिलेंगे इंशाअल्लाह।
यानी आप ये कह रहे हैं कि कल खान साहब जो भी अनाउंसमेंट्स करेंगे उसमें वज़ीर आला सिंध मौजूद होंगे और उनकी मौजूदगी में उनके साथ बैठ के मुशावरत के बाद कोई अनाउंसमेंट या किसी पैकेज की जो है ऐलान मुतवक्के है, ये कह रहे हैं आप?
देखिए, वज़ीर आला साहब से कल मुलाकात है, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस खुद करना है। प्राइम मिनिस्टर किसको साथ बिठाते हैं किसको नहीं बिठाते उनकी मर्जी है, लेकिन वज़ीर आला साहब से उससे पहले मुलाकात भी है। अल्टीमेटली मुलाकात में उसको फाइनल टचेस होंगे, मशावरत होगी, सब कुछ होगा। वज़ीर आला से मुलाकात है सुबह।
आप कह रहे हैं कि जब वज़ीर आज़म पहुंचेंगे तो तरजीही बुनियादों पर जो पहला नुक्ता होगा जिस पर उनका एम्फेसिस होगा वो करप्शन को रोकना होगा, और यही मामला जो है इसके ऊपर एक डिवाइड आ जाती है। जब नैब के केसेस की बात होती है तो उसको आपको पता है कि ऑपोजिशन का स्टांस उस पर बड़ा क्लियर है और दूसरी तरफ जो है वफाकी हुकूमत का स्टांस भी बड़ा रिजिड इसमें दिखाई देता है। और अगर यही बयानात होंगे वहां पहुंचकर भी तो फिर तो ये खलीज मजीद बढ़ेगी। इसका मतलब यह है कि सिंध हुकूमत को साथ लेकर चलने में इस मूड में कोई सीरियस दिखाई नहीं देती वफाकी हुकूमत।
मेरा ख्याल है कि आप मेरी बात समझे नहीं है। मैंने आपने कहा कि जी क्या स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स होने चाहिए। देखिए, प्राइम मिनिस्टर कल एक पूरे प्रोग्राम के साथ आ रहे हैं, एक कमेटी बन चुकी है। इंशाअल्लाह कराची का जो हमारी प्रायोरिटीज़ है उसके अंदर सबसे पहले नालों की सफाई है, सीवरेज सिस्टम है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है, रोड सिस्टम है, ट्रांसपोर्ट है और क्या कहना चाहिए सीवरेज है।
तो ये छह हमारे वो हैं तरजीहात, उनको पहले तय किया गया। लेकिन जब आपने कहा ना क्या होना चाहिए, उसका मैंने जवाब दिया, तो हम कहेंगे भाई पहले ये तो तय कर दो कि जो बारह साल में हमारे साथ हुआ उसका तो हिसाब किताब ले ले। लेकिन कल प्राइम मिनिस्टर इसके लिए नहीं आ रहे,
मैं यही कहना चाह रहा हूँ ना कि यानी तरजीही बुनियादों पर पहला नुक्ता आपका ये है कि पहले पुराने डिस्कोर्स को सेटल किया जाए, यानी नैब का शिकंजा एक बार फिर सख्त करने की बात होगी।
ये नहीं है। मेरी सुन तो ले, सुन तो ले, मेरा ये नहीं है। आप जब पूछते हैं तो मैं कहता हूँ, मैं कह रहा हूँ कल इंशाल्लाह डेवलपमेंट के हवाले से आ रहे हैं, पूरा कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान लेकर आ रहे हैं और उसको तरजीही बुनियाद पर उसको कर रहे हैं। लेकिन बात यह कि ये पैसा अवाम पे खर्च होना चाहिए, ना कि ये पैसा दोबारा किसी तरीके से बट्टे खाते लग जाए। ये हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। और इंशाल्लाह चूँकि इसके अंदर federal government, Sindh government on board है, दीगर स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड है, इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि बहुत बेहतर होगा और इंशाल्लाह कोई ऐसी ज़्यादा परेशानी नहीं होगी।
अच्छा, हलीम आदिल शेख साहब, नालों की सफाई हो या जो दीगर मामलात हैं जिसके बारे में बहुत सारी बातें भी हालिया दिनों में होती रही हैं, जो तबाहकारियाँ कराची के अंदर हुई हैं, सिंध भर के अंदर हुई हैं, तो ये बताइएगा कि क्या सिर्फ वफाक ये समझता है कि कोई फंड एलोकेट करने से या वफाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको उनके लिए कोई जो है वो पैसे जारी कर देने से मामला ठीक हो जाएंगे, या इसके लिए जो है कोई विल की भी ज़रूरत है, इसके लिए खुलूस नीयत की भी ज़रूरत है और दोनों हुकूमतों को साथ चलने की ज़रूरत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाकी हुकूमत हो?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इसमें एक विल की ज़रूरत है, एक दर्दमंदाना दिल की ज़रूरत है, दोनों के साथ चलने की ज़रूरत है और ये सबसे अहम ज़रूरत ये है। और दोनों गवर्नमेंट्स अगर ऑन बोर्ड होंगी तो मसाइल बेहतर तरीके से हल हो सकेंगे, डेवलपमेंट बेहतर हो सकेगी और इस पर दोनों गवर्नमेंट्स को ऑन बोर्ड होना पड़ेगा, दोनों गवर्नमेंट्स को एक पेज पर आना पड़ेगा, गवर्नमेंट दोनों गवर्नमेंट्स को एक साथ खड़ा होना पड़ेगा। और हमारी ख्वाहिश पूरी है, हम नहीं चाह रहे, लेकिन ये इन्होंने एक हर रोज़ एक नई बीन बजा देते हैं। कभी कहते हैं दस अरब डॉलर दे दो, कभी कहते हैं फंड्स हमें दे दो, कभी कहते हैं कुछ हो गया, कभी कहते हैं किसी के बाप का पैसा नहीं। तो भाई किसी के बाप का पैसा, किसी के बाप का पैसा नहीं है, ये अवाम का पैसा है, टैक्स पेयर का पैसा है, पाकिस्तानियों का पैसा है, पाकिस्तान पे लग रहा है। ये बातें कर देना कि जी हम पे एतबार नहीं, क्यों करें आप पर एतबार? आपने पहले कौन से गुल खिला दिए हैं, पहले कौन सा अच्छा काम कर दिया है, पहले कौन से आपके स्कैंडल्स हर डिपार्टमेंट के साथ।
लेकिन शेख साहब, यही ट्रस्ट डेफिसिट अगर बरकरार रहेगा तो फिर तो मामला आगे नहीं बढ़ेंगे। अगर यही होगा कि मीटिंग्स में कुछ होगा और फिर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर दोनों तरफ से बयानात दागे जाएंगे तो फिर भी ये डिवाइड बढ़ती चली जाएगी। अगर यही कुछ होता रहेगा तो फिर तो दोनों हुकूमतें दिखाई नहीं देता है कि एक साथ चल सकेंगी और कराची की आवाम के इशूज हल हो जाएंगे, सिंध बेहतरी की तरफ जाएगा।
नहीं, देखिए, इस डेवलपमेंट के काम पे हम एक एक पेज के ऊपर हैं और मैं नहीं समझता ये सियासी बातचीत जो हमें अल्टीमेटली करनी है, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई एन आर ओ हो गया है या कुछ हो गया है, हमने बस निकाह हो गया हमारा। नहीं, डेवलपमेंट के ऊपर हम ऑन बोर्ड हैं, एक दूसरे के साथ हैं, उनके साथ मिलकर हम इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट को एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी प्रोविंस की है, फेडरल की हमारे पास है, दोनों गवर्नमेंट्स मिलकर इंशाल्लाह इस इशू से परेशानियों से, मसाइल से हम अपने शहरियों को निकाल लेंगे और पाकिस्तान तरक्की करेगा।
बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया हलीम आदिल शेख साहब आपका। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख हमारे साथ मौजूद थे और वो कह रहे थे कि वज़ीर आला सिंध को दावत दी गई है, उनके साथ बैठकर मुशावरत भी की जाएगी और उसके बाद ही फैसले होंगे। अभी एक ब्रेक लेंगे जिसके बाद बात करेंगे दोहरी शहरियत के हामिल अफराद इलेक्शन लड़ सकते हैं, इस पर बात होगी इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। Welcome back. वफाकी हुकूमत ने एक और अहम कानून साजी की तैयारी कर ली है। ये कानून साजी दोहरी शहरियत के हामिल अफराद को पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने के हवाले से है। इत्तलात बताती हैं कि वफाकी कि वफाकी हुकूमत ने दोहरी शहरियत के हामिल पाकिस्तानियों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने का फैसला किया और इस हवाले से वफाकी काबीना ने बिल भी मंजूर कर लिया है। काबीना ने आर्टिकल तिरसठ वन सी तब्दील करने के लिए आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी दी है। वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद आईनी तरमीमी बिल वजारत पार्लिमानी उमूर को इरसाल कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक काबीना कमेटी कानूनी केसेस ने दोहरी शहरियत रखने वालों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने की मुखालिफत की थी। ताहम वफाकी काबीना ने काबीना कमेटी बराए कानूनी केसेस का फैसला रद्द करते हुए तरमीमी बिल की मंजूरी दी है। ज़राए के मुताबिक बाज़ वज़रा ने भी दोहरी शहरियत रखने वालों को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने की मुखालिफत की। ज़राए का यह भी कहना है कि तरमीमी बिल के तहत दोहरी शहरियत के हामिल अफराद को हल्फ उठाने से कबल गैर मुल्की शहरियत तर्क करना होगी। पाकिस्तान में दोहरी शहरियत का मामला गाहे बगाहे उठता चला जा रहा है। इस अहम मामले पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग तो की जाती है, मगर कानून साजी करके ये मामला मुस्तकिल बुनियादों पर हल नहीं किया जाता। पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल तिरसठ वन के मुताबिक कोई ऐसा शख्स सेनेट, कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली का रुकन बनने का अहल नहीं होता जो दोहरी शहरियत का हामिल हो। पाकिस्तान की आला अदलिया ने दो हज़ार तेरह में ऐसे ग्यारह अरकान कौमी असम्बली को नाअहल करार दे दिया था जिनके पास दोहरी शहरियत थी, यानी वो पाकिस्तान के अलावा किसी और मुल्क के शहरी भी थे। ये वो ज़माना है जब मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान अपोजिशन लीडर थे और दोहरी शहरियत पर जायज़ तनकीद करके अवाम के दिलों को गरमाया करते थे। सवाल ये जन्म लेता है कि दोहरी शहरियत का हामिल पाकिस्तान में इलेक्शन क्यों नहीं लड़ सकता है? या हम अमरीकी शहरियत का हल्फनामा बताते हैं जिससे मामले को समझने में मजीद आसानी होगी। अमरीका का शहरियत के बारे में हल्फनामा कतई हतमी और गैर मुनक़सिम वफादारी का तकाजा करता है। अमरीकी हल्फनामे के अल्फाज ये हैं कि मैं हल्फ उठाता हूँ कि मैं मुकम्मल तौर पर गैर मुल्की हाकिम रियासत और हर हाकिम आला से वफादारी करने के मुकम्मल इनकार करता हूँ और पुरानी शहरियत को मनसूख करता हूँ और अब से मैं मुकम्मल तौर पर पूरी दयानतदारी के साथ अमरीका के आइन और कवानीन की हिमायत करता हूँ और इसके हर दुश्मन के खिलाफ इससे वफादारी का वादा करता हूँ। कि जबकि यह भी तलब किया गया कि मैं अमरीकी रियासत के लिए कानून के मुताबिक हथियार उठाकर निकलूंगा जब जब भी तलब किया जाएगा। इसके साथ मैं कानून के तहत अमरीकी मुसल्लह अफवाज की तरफ से गैर अस्करी सरगर्मियों में भी हिस्सा लूंगा और मैं अहम कौमी उमूर के लिए कानून के मुताबिक काम करूंगा। मैं वादा करता हूं कि सिविल हुक्मरानों की हिदायत के मुताबिक किसी ज़हनी तहफ़्फ़ुज़, हीला बहाना और धोखे के बगैर फ़राइज़ अदा करने को लाजिम समझता हूँ। ए खुदा, तू मेरी मदद फरमा। यानी इस हल्फ वफादारी से आया है कि किसी भी मुल्क का शहरी अपने मुल्क के साथ अहद वफा निभाए, मगर वो किसी दूसरे मुल्क के साथ वफा कैसे कर सकता है? दोहरी शहरियत के हामिल अफराद पाकिस्तानी आइन के साथ कैसे दयानतदार हो सकते हैं? ये सवाल तो उठता है और इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। इस वक्त साबिक Secretary Election Commission of Pakistan Kunwar Dilshad हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया कुंवर दिलशाद साहब आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि अमरीकी दोहरी शहरियत के कानून के मुताबिक, जो अमरीकी शहरियत का कानून है उसके मुताबिक हल्फ लिया जाता है कि शहरी अमरीका का वफादार होगा। अगर अमरीका का शहरी पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ता है तो यकीनन वो पाकिस्तान से वफादारी भी शो करेगा। यानी एक तरफ आप हल्फ वफादारी उठा चुके हैं अमरीका के साथ, दूसरी तरफ पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो क्या वो अमरीकी शहरी जो वहां पर अपने हल्फ की पासदारी नहीं कर रहा है वो आइन के आर्टिकल बासठ और तिरसठ की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा? सर
देखा जी, <clears throat> उसूली तौर पर अमेरिका, बरतानिया, इसी तरह दीगर ममालिक, कनाडा, इसमें जो दोहरी शहरियत के बारे में है उनका अपना एक हलफनामा है। उस हलफ के तहत उस मुल्क का वो शहरी है, उस मुल्क का वफ़ादार है, उसकी मुल्क की फ़ौज में, पुलिस में जा सकता है और इसके उस मुल्क के हर मामले में उसकी वफ़ादारी करना उसका फ़र्ज़ बनता है। अब अगर वो पाकिस्तान की सियासत में आकर किसी अहम इदारे का वो सर वो सरबराह बनता है तो उसकी दोहरी शहरियत के बारे में जो हुकूमत पाकिस्तान एक नया फार्मूला अख्तियार किया है, वो ये कह रहे हैं कि जो इलेक्शन में कामयाबी के बाद उसको उस मुल्क की शहरियत छोड़नी पड़ेगी।
कंवर दिलशाद साहब, अभी तक ये मामला पार्लियामान के अंदर नहीं आया।
उन्होंने किसी ने इसको जो है नहीं छेड़ा,
ऑब्वियसली अगर ये बिल मंजूर होना है तो पार्लियामान ने करना है, टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ करना है, ये एक अलग बहस है। लेकिन उसके साथ साथ आप ये कह रहे हैं कि सिक्सटी थ्री वन सी का जो मामला है वो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है, तो आप क्या कह रहे हैं कि वहां पर भी कोई अमेंडमेंट लेकर आनी पड़ेगी और उसके बाद ये हो सकेगा?
वो अमेंडमेंट लेनी पड़ेगा ना, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है ना। कॉन्स्टिट्यूशन में आप तरमीम करने के लिए टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए, लेकिन यहाँ ये मामला हो रहा है कि सबसे बड़ी अहम बात यह है कि हमारी तीन जमातें हैं इस पाकिस्तान की जिनका एक ओवरसीज ममालिक में वोट बैंक है। इसमें सफ़े अव्वल में तहरीक इंसाफ है, फिर पीपल्स पार्टी है, फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है। इनका वोट बैंक इन बड़े बड़े ममालिकों में, सऊदी अरब में, हर मुल्क में मौजूद है, कोई तकरीबन चालीस पचास लाख के लगभग है। तो उनकी ख्वाहिश ये होगी कि जी हमारा वोट बैंक पाकिस्तान में हमारा इजाफ़ा हो जाए और हमारी सीटें जो हैं इजाफ़ा हो जाए या नशिस्तें हम हासिल कर लें या उनकी हमदर्दियाँ लेंगे। बेशक ये पाकिस्तान में इलेक्शन हार जाएँ, लेकिन वो ये समझेंगे कि हमने एक बिल पास कर दिया, आपको इजाज़त दे दी है पाकिस्तान की पार्लियामेंट में आने की, तो मुमकिन का वोट बैंक जो है उनमें इजाफा हो जाए, लेकिन फ़ायदा पहुंचेगा सबसे ज़्यादा तहरीक इंसाफ को। लेकिन यहाँ टू थर्ड मेजॉरिटी का मामला भी है। एक और बड़ी अहम बात है, अगर हमारी कौमी असम्बली ने या पार्लियामेंट ने यह बिल पास भी कर दिया तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अगर ये आइनी पिटीशन दाखिल हो गई कि इन्होंने आइन के स्ट्रक्चर को उन्होंने चेंज करने की कोशिश की है, तो फिर मुमकिन है कि हमारी फुल कोर्ट जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके बारे में कोई तारीखी फ़ैसला कर बैठे। अब ये देखें कि अब अगर एक आप उसको छोड़ें कि कौमी असम्बली सभी असम्बली में आ जाते हैं पार्लियामेंट में, पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हमारे तकरीबन सेवेंटी एटी परसेंट हमारे ब्यूरोक्रेट, बाकी अहम इदारों के जो हैं जिसमें जजेस सब लोग आते हैं, इन्होंने ग्रीन कार्ड हासिल किए हुए हैं और बाद ने बाकायदा ड्यूल नेशनलिटी भी ली हुई है। उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने बड़ा अहम फ़ैसला दिया था कि ये पाकिस्तान के वफादार नहीं हैं जिनके पास ड्यूल नेशनलिटी है, इन ब्यूरोक्रेट्स को जो है मुलाजमतों से फ़ारिग किया जाए।
और उसके लिए भी एग्जीक्यूटिव से ये कहा था कि आपने जो है इस हवाले से अमेंडमेंट्स लेके आनी है, वो भी अभी तक नहीं हो सका।
लेकिन
यानी पार्लियामेंटेरियंस के लिए तो पॉसिबल है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी के लिए शुतर बेमुहार वाला मामला है। बहुत बहुत शुक्रिया कुंवर दिलशाद साहब आपकी कीमती वक्त के लिए। साबिक Secretary Election Commission of Pakistan Kunwar Dilshad हमारे साथ मौजूद थे। गुफ्तगू आपने सुनी, आपने सुनी। यहाँ एक ब्रेक लेंगे जिसके बाद अजीम माओ के अजीम बेटों को खिराज तहसीन पेश करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। Welcome back. सितंबर पाकिस्तानी कौम की जुर्रतमंदी, हुब्बुल वतनी, अज़्म इस्तकलाल का ऐलान का महीना है। ये महीना कौम की उस रोशन तारीख की याद दिलाता है जब इस मट, जब इस मट्टी के सपूतों ने अपने लहू का खिराज देकर अपने से कई गुना ताकतवर दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाए थे। इस देश के पहाड़, समंदर, सहरा और मैदान उन अजीम बेटों की कुर्बानियों के शाहिद हैं। उन बेटों ने मुल्क के मैदानों, समंदरों और फ़ज़ाओं की हिफाजत के लिए लाजवाल कुर्बानियाँ पेश की हैं। क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक तारीख़ अर्ज़ पाक के बहादुर बेटों की दास्तान शुजाअत उनकी यकीनन शाहिद हैं। आज भी कौम ने अपना एक बहादुर सपूत, अपना बहादुर बेटा सपुर्द खाक किया है, जिसने अपना आज इस देश के कल की खातिर कुर्बान किया। Lieutenant Nasir Khalid Javed Royal Military Academy के तरबियत याफ्ता जवान थे। अपनी माँ के इकलौते फर्जंद थे। इनके वालिद भी पुलिस मुलाजमत के दौरान इस मट्टी पर कुर्बान हुए थे। सलाम है इस धरती की उस अजीम माँ को कि जिसने सुहाग के साथ साथ अपनी गोद भी इस मुल्क पर निछावर कर दी। ऐसी हज़ारों माएँ हैं कि जिन्होंने इस मट्टी पर अपने बेटे फ़िदा किए हैं। आज पूरी कौम उन अजीम बेटों को सलाम पेश करती है कि जो वतन अजीज़ की खातिर नारा लगाते हैं कि मेरे जीते जी तेरे शहरों पर आसेब की जर्दी छाए क्यों, तेरे सर से आंचल ढलके क्यों, तेरे नैन कंवल मुरझाए क्यों। सर रख देंगे हर पत्थर पर, जा रख देंगे हर डाली पर, हम आँच ना आने देंगे कभी इस देश की खुश इकबाली पर। ये तो था आज का दस्तक। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अपना रखिएगा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।